हेलो दोस्तों, welcome to our youtube channel. और लास्ट वीडियो में आपको मैंने पढ़ाया था मैथ्स की जो वीडियो चल रही है उसके अंदर कि एक से लगाकर एन तक संख्याओं का योग, मतलब शुरुआत कहां से हो, एक से, तो उनमें संख्या योग कैसे निकालते हैं, और उसमें मैंने एक से दस का योग, एक से सौ, एक से हजार, ये सब सिखाया था। अब उससे आगे, अब उससे आगे है कि अगर कभी एक से शुरुआत नहीं हुई तो क्या करेंगे। मतलब अगर आपसे पूछा जाए कि बताओ सीधा 21 से लगाकर 60 का योग कितना होता है, ऐसे कोई सवाल पूछ लिया जाए तो आपको लास्ट जो मैंने पढ़ाया था उसमें पढ़ाया था कि वो जो फॉर्मूला है कौन सा, n into n plus one divide by two, इस फॉर्मूले की शर्त है कि शुरुआत कहां से होनी चाहिए, हमेशा एक से, तो ही फॉर्मूला यूज आएगा, अदरवाइज ये फॉर्मूला यूज नहीं आएगा। तो अब आपको मैं बता रहा हूं कि 21 से 60 का योग निकालो, तो इसमें तो एक से शुरुआत नहीं हो रही है। तो अगर इसका बेसिक पे जाओगे तो बेसिक तो बहुत लंबा पड़ जाएगा। कैसे, पहले आपको एक से 60 का योग निकालना पड़ेगा टोटल, मतलब जो बड़ी संख्या है वहां तक जाना पड़ेगा, और फिर एक 21 से गिनना है तो 1 से 20 तक की संख्याओं को बीच में से हटाना पड़ेगा। तो इसका मतलब पहले 1 से 60 निकालो, फिर 1 से 20 निकालो, फिर उसमें से माइनस करो। मैं आपको यहां पर एक डायरेक्ट तरीका बता देता हूं जिसमें आपको इसकी नौबत नहीं आएगी। तो अब देखो फिर डायरेक्ट कैसे, तो इसमें क्या लिखा हुआ है, कहीं से भी शुरुआत करो और कहीं तक भी जाओ, जहां पर आपकी मर्जी है। मतलब एक से शुरुआत हो चाहे नहीं हो, दोनों केस में हो चाहे नहीं हो, कहीं से भी शुरुआत हो, कहीं तक भी जाना हो, अगर सभी संख्याओं का योग निकालना हो तो यहां से हम एक फॉर्मूला है जो यूज करेंगे, और वो है कि जहां से जहां तक आपको जाना है पहले उन दोनों संख्याओं का आप योग कर लोगे, ठीक है, फिर उन्हीं संख्याओं का आप अंतर कर लोगे, डिफरेंस, पहले उनका योग करोगे फिर उनका अंतर करोगे, उसमें एक जोड़ देना अंतर में और डिवाइड बाय 2, आपका आंसर एक ही स्टेप में आ जाएगा डायरेक्ट। अब आते हैं कि इससे इसमें पहले जो फॉर्मूला पढ़ा और इसमें कंपैरिजन कर लो कि क्या फर्क पड़ा है। पहले हम फॉर्मूला पढ़ रहे थे वो था n into n plus one divide by two, तो इसमें इसमें क्या फर्क पड़ा है उस फर्क को भी देख लेना कि यहां पर फर्क क्या पड़ा है। यहां बाहर जो n है इसका मतलब अब क्या हो गया है योग, जो अंदर वाला n है इसका मतलब क्या हो गया है अंतर, और प्लस वन डिवाइड बाय टू, ठीक है, फॉर्मूले में plus one divide by two सब कुछ वही है। तो अब जो ये आप काम कर रहे थे अब ऐसे काम नहीं करेंगे, अब उस काम को हम चेंज करते हैं तरीका। तो देखो अगर कभी एक से शुरुआत हो चाहे नहीं हो, मैं दोनों केस में कह रहा हूं, हो चाहे नहीं हो, उसको हम डायरेक्ट कैसे कर सकते हैं। अब देखो पहले क्या करना है, दोनों संख्याओं को प्लस करना है, तो ये 21 और प्लस 60, पहले दोनों को प्लस करना है।
फिर क्या करना है, अंतर। अंतर का मतलब है बड़ी संख्या में से छोटी को माइनस करना है, तो बड़ी संख्या में से छोटी को माइनस करना है, अंतर प्लस वन, फिर एक जोड़ना है और डिवाइड बाय टू करना है ऐसे। तो साठ और इक्कीस कितना हो गया, एटी वन, इक्यासी हो गया। साठ में से इक्कीस गया और एक वापस जुड़ गया, तो माइनस का इक्कीस प्लस एक मतलब वही बीस घटाना है, तो साठ में से बीस घटाना तो चालीस डिवाइड बाय टू, दो से चालीस कितनी बार, बीस बार, एटी वन का डबल कर दो, दो से गुणा है तो डबल मतलब वन सिक्स टू और जीरो मतलब हो गया सोलह सौ बीस। अब इसमें आपको अलग-अलग दो बार काम नहीं करना पड़ा, काम एक बार में हो गया। दूसरा और मैंने ये पूरा जो सिखाया है ये आपको सिर्फ समझाने के लिए किया है, वरना आप डायरेक्ट इस स्टेप पे आ सकते थे। कैसे, दो एग्जांपल से समझाता हूं आपको। देखो जैसे है इक्कीस से चालीस तक कि इक्कीस से चालीस का योग निकालना है। अब इक्कीस से चालीस का योग निकालना हो तो हम क्या करेंगे, अब आपको डायरेक्ट तरीका बताता हूं। इक्कीस से चालीस जाना है, पहले दोनों संख्याओं को प्लस करो, तो इक्कीस प्लस चालीस, तो यहां से सिक्सटी वन लिख दिया डायरेक्ट ही, मल्टीप्लाई। अब क्या करना है, अंतर, तो अंतर में क्या करेंगे, इसमें से इसको घटाएंगे, तो चालीस में से इक्कीस गया तो उन्नीस और प्लस एक, तो प्लस एक से वापस कितना हो गया बीस, डिवाइड बाय टू, ठीक है, और दो से बीस कितनी बार, दस बार, और सिक्सटी वन और वन से मल्टीप्लाई मतलब कितना हो गया सिक्स टेन हो गया सवाल। तो दो दो बार जो मेहनत थी वो देख लो एक ही स्टेप में आपका काम हो गया, ठीक है। तो इस तरह के सवाल कभी भी आए, चाहे एक से शुरुआत हो चाहे नहीं हो, वापस कह रहा हूं, एक से शुरुआत हो चाहे नहीं हो, आपका ये फॉर्मूला हर जगह काम करेगा। अब आप इस सवाल का आंसर जो है मुझे सॉल्व करके इसको मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि इसका आंसर जो है वो आपका क्या आ रहा है, ठीक है, कि इसका आंसर इस पैटर्न से करोगे तो आंसर क्या आने वाला है, ठीक है। तो इस तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल पे बने रहिए और रोजाना दो दिन की दो वीडियो रोज आती है इस चैनल पर शॉर्ट ट्रिक वाले पे, जिस पे आप दो पांच मिनट निकालो और रोज मैथ्स के छोटे-छोटे पैटर्न पढ़ते रहो, ठीक है दोस्तों। तो मैथ्स के सवाल कैसे करते हैं, short trick by Naresh sir वाले चैनल पे बने रहना। मिलते हैं वापस अगली वीडियो में, तब तक बाय बाय।